हम बात कर रहे थे एक छोटे से न्यूमेरिकल की, जिसमें हमने देखा कि आ, हम पाँच सौ रुपये की कोई चीज़ ख़रीदते हैं, उसके ऊपर पचास रुपये हम टैक्स देते हैं और ये हमारा टेन परसेंट के रेट से है, तो हम फाइव फिफ्टी देंगे किसको, सेलर को। अब हम इस फाइव फिफ्टी वाली चीज़ को थाउजेंड में बेच रहे हैं। थाउजेंड के कैसा हिसाब रहा, फाइव हंड्रेड और फिफ्टी जो हम पे कर चुके हैं, प्लस में फोर फिफ्टी का हमने उस पर वैल्यू ऐड किया। अब इस फोर फिफ्टी में हमारा प्रॉफिट भी है, इस फोर फिफ्टी में हमारा जो है आ, उस रॉ मटेरियल पर जो हमने पहले ख़रीदा है यहाँ पे, उस पर कुछ काम किया जिसमें हमारा कुछ खर्च आया, वो भी शामिल है, ठीक है। तो एक हज़ार रुपये अब हम ले रहे हैं किससे, बायर से, हम उसको सेल कर रहे हैं अपनी ये वाली जो प्रोडक्ट हमने कहीं और से ख़रीदा था 550 में, वो अब हम उसको एक हज़ार रुपये में दे रहे हैं। लेकिन एक हज़ार रुपये के साथ साथ हम उससे टेन परसेंट टैक्स भी लेंगे, जो बनता है सौ रुपये, ठीक है। अब वैट में क्या सीन था या पुराने टैक्सेस में क्या सीन था, इस हंड्रेड रुपीज़ में आप चेक करोगे तो हंड्रेड रुपीज़ में आपको दिखाई देगा कि पचास रुपये, ये जो हंड्रेड है ये किसके ऊपर आया, थाउजेंड पे आया ना। इस थाउजेंड में क्या क्या शामिल है, ये फोर फिफ्टी शामिल है, ये फिफ्टी शामिल है, ये फाइव हंड्रेड शामिल है, ठीक है ना। तो आपको क्या करना है भाई, इस पाँच सौ रुपये पर टैक्स आप ऑलरेडी पचास रुपये सरकार को दे चुके हो, ठीक है। तो इसका मतलब होता है उस पचास रुपये को दोबारा देने की ज़रूरत नहीं है अब, लेकिन आप तो कस्टमर से ले चुके हैं, तो अब उसका करना क्या है, उसका करना ये है कि हंड्रेड में से वो जो पचास आप सरकार को दे चुके हो वो आप अपनी जेब में रखोगे, उसको बोल देंगे इनपुट टैक्स क्रेडिट। किसे क्या बोलेंगे, इनपुट टैक्स क्रेडिट, जो जीएसटी में अवेलेबल होता है हर स्टेज पर, जब भी सेल होती है हर स्टेज पर आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट अवेल करना होता है या मिलता है आपको। फाइनली जो कंज्यूम करता है ना कस्टमर, उसको कोई इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिलेगा, क्योंकि वो आगे सेल नहीं कर रहा है, उसको आगे कंज्यूम कर रहा है बस, ठीक है ना। अगर आप किसी चीज़ को कंज्यूम ना करके उसको आगे सेल कर देते हो तो आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलेगा, लेकिन जो फाइनली कंज्यूम कंज्यूमशन होगा ना वहाँ पर नहीं मिलेगा। तो ये देखिए हमने क्या किया, हम पाँच सौ रुपये की चीज़ पर पचास रुपये टैक्स सरकार को ऑलरेडी दे चुके हैं, चार सौ पचास रुपये का हमने इसके ऊपर काम किया और प्रॉफिट रखा, तो हमने एक हज़ार रुपये सोचे, एक हज़ार रुपये प्लस में सरकार फिर क्या, सरकार के हिसाब से दस परसेंट का फिर मैंने टैक्स दिया सौ रुपये, तो इसका मतलब होता है थाउजेंड प्लस में हंड्रेड, ग्यारह सौ रुपये सेलर मुझे दे, बायर मुझे दे देगा। अब इस हंड्रेड में से मैं देखो हज़ार रुपये तो मैं रखूँगी क्योंकि वो मेरा ही है, लेकिन इस हंड्रेड में से सरकार का हिस्सा देखो क्या है, सरकार का पचास रुपये का हिस्सा तो है ही नहीं ना, क्योंकि ऑलरेडी सरकार पचास ले चुकी है।
ठीक है? और ये रह गया ये जो पचास ये जो टैक्स ऑन टैक्स है, अब आपको ये टैक्स ऑन टैक्स क्या चीज़ है, जिसको मैं कैस्केडिंग इफ़ेक्ट के बारे में बात के बारे में बात कर रहे थे। तो टैक्स ऑन टैक्स का मतलब होता है कि हज़ार, एक हज़ार रुपये में जो सौ रुपये का टैक्स है वो इस पचास पे भी है, इस पाँच सौ पे भी है, इस फोर फिफ्टी पे भी है, यानी कि इसका टेन परसेंट पचास, इसका टेन परसेंट पाँच और इसका टेन परसेंट फोर्टी फाइव तो हो गया ना हंड्रेड। तो मैं इस टैक्स पर टैक्स क्यों दे रही हूँ भाई? मैं का मतलब जो मेरा कस्टम जो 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 जिसको मैंने चीज़ बेची है उसको ओ, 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 उसको ये चीज़ मतलब उसके ऊपर बर्डन नहीं आना चाहिए ना। अभी तक क्या हो रहा था कि अभी तक कस्टमर को ये हर बार मतलब हर बार जब सेल होती थी तो हर बार कस्टमर को टैक्स पर भी टैक्स देना पड़ता था। भाई इस पर तो टैक्स दे, नया बंदा इसके ऊपर तो टैक्स दे, समझ में आता है बात, इस पर टैक्स क्यों दे, ये तो ऑलरेडी सरकार के पास पैसा जा चुका है, तो टैक्स पे टैक्स थोड़ी ना बनता होता है, ठीक है ना। तो ये जो पचास रुपये पर टेन परसेंट है, पाँच है, इसे बोलते हैं टैक्स ऑन टैक्स। और ये इस हंड्रेड टैक्स में से मैं जो पचास रुपये ऑलरेडी टैक्स पे कर चुकी हूँ वो मैं रख लूँगी, बाकी का पचास जो है मैं सरकार को, मतलब वो सरकार का एक तरह से हिस्सा बनता है, और पाँच रुपये जो है वो हमारा टैक्स ऑन टैक्स है। तो इसे एलिमिनेट जो है किया गया है जीएसटी में। समझ में आई मेरी बात? तो ये इसलिए समझाया गया क्योंकि हम बात कर रहे थे shortcomings of the earlier value added tax, कि पहले के जो वैट था उसके अंदर ये प्रॉब्लम थी जिसको जीएसटी में एलिमिनेट कर दिया गया। तो अब आप देखेंगे ना, अगर जैसे पहले क्या था, सर्विस टैक्स था, सर्विस टैक्स किस पे लगता, सर्विस टैक्स था या फिर ये लगा लो एक्साइज टैक्स था। अब एक्साइज टैक्स किस पे लगता था, मैन्युफैक्चरिंग पे लगाया जाता था। अब वही मैन्युफैक्चर्ड चीज़ जब बेचती जब बेची जाती थी तो सेल टैक्स अलग से लगता था। तो एक कस्टमर को तो पचास टैक्स देने पड़ गए ना। एक तो वो क्योंकि अब देखो एक परसेंट अगर आप कोई काम कर रहे हो और आप सरकार को आपका कोई खर्चा हुआ है तो और आप वो कोई प्रोडक्ट किसी को बेचोगे तो आप अपना खर्चा वसूल करके ही तो बेचोगे ना, आप अपनी कॉस्ट तो वसूल करोगे ना, राइट। तो अब अगर आपने जेब से कोई टैक्स पे कर दिया है और वही वो चीज़ अब नए सिरे से आप किसी को बेच रहे हो तो आप जो टैक्स पे कर चुके हो वो आप उससे वसूल करोगे। जब आप कोई वस्तु खरीदते हो तो वो वस्तु कहीं ना कहीं मैन्युफैक्चर तो हुई होगी कि नहीं हुई होगी, उस मैन्युफैक्चरिंग में मैन्युफैक्चरर ने सर्विस टैक्स दिया होगा, राइट। अब वो सर्विस टैक्स तो दे चुका है तो वो आपके प्रोडक्ट की कॉस्ट में ही तो ऐड करेगा ना। तो आपने क्या किया, आप कौन हो, आप कस्टमर हो, आपने एक बार तो सर्विस टैक्स दे दिया, ठीक हो गया। दूसरी बात फिर सरकार ने सेल्स टैक्स और लगा दिया, भाई कोई भी प्रोडक्ट जो सेल करेंगे ना तो जो कस्टमर होगा ना सेल टैक्स भी देगा। तो ये तो भाई कमाल हो गया कि डबल डबल टैक्स हम देना दे, दे रहे थे अब तक, ठीक है ना। इसीलिए इन चीज़ों को एलिमिनेट करने के लिए जीएसटी लाया गया, क्योंकि डबल टैक्सेशन से छुटकारा मिले, टैक्स ऑन टैक्स से छुटकारा मिले और और जब भी आ, हम ट्रांजैक्शन करें तो हम अगर पहले कोई पे कर चुके हैं टैक्स तो उसका क्रेडिट हमें आगे मिल जाए, उसे बोलेंगे इनपुट टैक्स क्रेडिट। ठीक है, चलिए दूसरा पॉइंट आ रहा है complexity in determining the nature of transaction. एक ये परेशानी और थी कि गुड्स और सर्विसेज को क्योंकि अलग अलग रखा जाता था वैट में या अलग जो दूसरे इनडायरेक्ट टैक्सेस थे, तो वहाँ पर ये नहीं समझ पाते थे कई बार या कई ट्रांजैक्शन में कि कौन सी गुड्स हैं और कौन सी सर्विसेज हैं। कई बार क्या होता है कि गुड्स जैसे सॉफ्टवेयर हैं या पेटेंट्स हैं या कॉपीराइट्स हैं, इन्हें इंटेंजिबल गुड्स मानते हैं हम, बैलेंस शीट में इंटेंजिबल गुड्स की तरह ट्रीट करते हैं इनको, है ना। लेकिन एक्चुअली अब अगर प्रैक्टिकल अप्रोच देखें तो हम इनको सर्विसेज मानते हैं। तो अभी क्या करें, तो ये बड़ी परेशानी थी। जीएसटी ने इस परेशानी को भी ख़त्म किया, उसने गुड्स और सर्विसेज के बीच में अंतर ही ख़त्म कर दिया और एक ही रेट से जो है उसने जो है टैक्स जो है वो लगाना स्टार्ट किया। That is the second point. Now come to the next point, that is lack of uniformity in provisions and tax rates. तो हर स्टेट के अपने सेल्स टैक्स या सेंटर का अपना सेल्स टैक्स, ये ये चीज़ें बड़ी परेशानी क्रिएट कर रही थी कस्टमर के लिए। एक तो क्या होता है कि जब तक कुछ प्रोविजंस में क्लैरिटी नहीं होती या यूनिफॉर्मिटी नहीं होती, यानी एक जैसापन नहीं होता, तो कहीं ना कहीं हर्डल्स आते हैं उसके एडमिनिस्ट्रेशन में, उन चीज़ों के कलेक्शन में, उनके कंट्रोल में। तो ये भी एक मुद्दा था पुराने इनडायरेक्ट टैक्सेस का कि अलग अलग स्टेट्स में अलग लग रहे हैं, सबका अलग से वैट सिस्टम है, सबका अलग से लॉ है, तो प्रोसीजर अलग हैं और उनका डेफिनेशन, उनका कंप्यूटेशन, एग्जेम्पशन का प्रोसीजर सिंपल नहीं है, डिफरेंट है। इसके अलावा एक प्रॉब्लम और भी नज़र आई, वो थी कि ये माना जाता है या एक्सपेक्ट किया जाता है कि भाई जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं, जो रूटीन की आइटम्स हैं, जिस वस्तु को हमारा आम आदमी यूज़ करता है या जो कंज्यूमर ड्यूरेबल्स हैं जिनको लार्ज क्वांटिटी में लार्ज पॉपुलेशन इस्तेमाल करती है, उस पर इंटर उसके ऊपर टैक्स रेट कम होना चाहिए, पर ऐसा नहीं था। लोएस्ट रेट ऑफ वन, ये एक एग्जांपल दे रखा है कि वन परसेंट जो लोएस्ट रेट था वो किसके ऊपर था, मेटल्स पे और ज्वेलरी पे था, जबकि हर आदमी ज्वेलरी अफोर्ड नहीं कर सकता, देखिए, ठीक है। और उसके कंपैरेटिवली पाँच परसेंट रेट था बेसिक नेसेसिटीज़ में। कितनी गलत बात है कि जो नेसेसिटीज़ हैं, जो आम आदमी की ज़रूरतें हैं, जो बेसिक नीड्स हैं, उसके ऊपर तो आप रेट ज़्यादा लगा रहे हैं और जो है ज्वेलरीज पे और मेटल्स पे आप रेट कम लगा रहे हैं। This was also a drawback of the earlier indirect system.
नेक्स्ट आ रहा है हमारा local sale versus central sale. Local sale में मैंने बताया इन एक स्टेट की बाउंड्रीज के अंदर जो सेल होती है और सेंट्रल सेल जो एक स्टेट और दूसरे स्टेट के बीच में जो सेलिंग होती है, राइट। तो अभी ये भी परेशानी थी कि आ, कई बार कई बार ट्रांजैक्शंस का जो नेचर होता था वो इस तरीके से था कि समझ नहीं पाते थे कि ये लोकल सेल में माना जाएगा या इसको सेंट्रल सेल माना जाएगा। जब तक ये डिसाइड नहीं होगा तो ये नहीं समझ पाते थे कि इस रिवेन्यू को रखेगा कौन, इस रिवेन्यू को चार्ज करेगा कौन, स्टेट गवर्नमेंट करेगी या सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी। This was also a drawback for of earlier indirect system और वैट, राइट। नेक्स्ट इज़, हालाँकि इसके लिए एक उन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक अपीलेट अथॉरिटी, अपीलेट अथॉरिटी होती है वो अथॉरिटी जो इस इस जो भी मैंने आपको जो प्रॉब्लम बताई उस उस दौरान जो भी शिकायतें हैं लोगों की उसको सुनने का काम करती थी, यानी कि उनके आगे आप अपील कर सकते थे। इंटरप्रिटेशनल इश्यूज़, अब इंटरप्रिटेशनल इश्यूज़ भी हैं, वही वहाँ पे यहाँ पे वही थोड़ा सा पॉइंट रिपीट हो रहा है कि कोई भी एक्टिविटी सेल है या कमोडिटी सेल ऑफ गुड्स है या कमोडिटी है, सेल कर रहे हैं या सर्विस दे रहे हैं, क्योंकि अब यहाँ पे तो goods supply of goods and services को सेम कर लिया ना, एक ही रेट कर दिया, लेकिन पहले तो ऐसा सीन नहीं था। तो किसी चीज़ को सर्विस माने या सेलिंग ऑफ प्रोडक्ट माने, यहाँ पर इंटरप्रिटेशनल इश्यूज पड़े रहते थे क्योंकि हर आदमी अपने तरीके से उनको एनालाइज करता था, इंटरप्रेट करता था। Next is levy of levy, levy का मतलब इम्पोज करना, levy of excise duty on manufacturing point. जैसे कि पहले भी बताया है, एक्साइज ड्यूटी मैन्युफैक्चरिंग पे लगती है, मैन्युफैक्चरर पे लगाई जाती है जो वो प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर करता है। और हालाँकि देखने में बहुत सिंपल सा सीन लग रहा है, बट एक्चुअली ये भी काफ़ी डिफ़िकल्टीज क्रिएट करता था, क्योंकि कई बार मैन्युफैक्चरिंग कहाँ हो रही है, किस प्लेस पे हो रही है, वो जो एरिया था वो एरिया स्पेसिफिक हो जाता था और कई कंडीशन उस पर लागू होती थी, जिसकी वजह से कई बार डिसाइड करना मुश्किल होता था कि मैन्युफैक्चरिंग कहाँ पर मानी जाए, ठीक है। कॉम्प्लेक्सिटीज़ इन एडमिनिस्ट्रेशन, तो ये एक एडमिनिस्ट्रेशन के पार्ट पे गलतियाँ हैं या मुश्किलें रही हैं कि उनका, उनके पास पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर था ताकि वो एडमिनिस्ट्रेशन नहीं कर पाते थे, और ऑफलाइन मोड था। सबसे बड़ी बात तो ये है कि आजकल जैसे हर चीज़ अब जीएसटी जो है फुल्ली ऑनलाइन है, कुछ भी ऑफलाइन नहीं है, लेकिन पहले वाले सिस्टम में तो ऐसा नहीं था कि वहाँ पर जो एडमिनिस्ट्रेशन था मैनुअल सिस्टम था, ऑनलाइन नहीं था।
और इंफ्रास्ट्रक्चर पुअर था, एडिक्वेट स्टाफ नहीं है था और जो है एक आप कह सकते हैं ऑटोमेशन वगैरह का सिस्टम नहीं था। तो ये बहुत सारे हर्डल्स थे। तो इनसफिशिएंट टैक्स कॉम्प्लाइंस, इसके अलावा जो है मैनुअल प्रॉब्लम्स काफ़ी आती थी जिसकी वजह से टैक्स पेयर को डिफ़िकल्टीज को फेस करना पड़ता था। इस चक्कर में क्या होता था कि टैक्स पे करने से रिलेटेड जो भी फॉर्मेलिटीज़ और एक्टिविटीज़ करनी है वो हम नहीं कर पाते थे एफिशिएंटली या कहीं मिस्टेक्स हो जाती थी। तो इनसफिशिएंट टैक्स कंप्लाइंस भी आप इसका एक ड्रॉबैक मान सकते हो। Regular failure of IT support system, मान लीजिए आप आपको कोई दिक्कत है तो सुनवाई या उसको बताने के लिए कोई हेल्प डेस्क वगैरह होना चाहिए। और एक तरीके से ये सारी चीज़ें जो हैं आप देख सकते हैं। There are so many points जो बताते हैं कि अर्लियर वैट जो है उसमें कितनी प्रॉब्लम्स जो है वो सिस्टम को भी, जैसे गवर्नमेंट को भी और पब्लिक को भी फेस करनी पड़ी, राइट। तो अब हम आ जाते हैं थोड़ा सा अब अपने अगले पॉइंट पर, जिसमें वो कह रहा है कि जीएसटी ने क्या किया, एक क्योर उपलब्ध करवाया, एक बीमारी का इलाज दिया फॉर इल्स और अर्लियर डायरेक्ट टैक्स रिजीम। जो अर्लियर टैक्स सिस्टम था उसमें जो कमियां थी, जो एक वीकनेसेस थी, उसके लिए एक कॉम्प्रिहेंसिव, कॉम्प्रिहेंसिव इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें सभी तरह की गुड्स और सर्विसेज को इंक्लूड किया जाता है। ऑब्वियसली एक्सेप्शन तो रहेंगे, कुछ कुछ को छोड़ा भी जाएगा, लेकिन मैक्सिमम गुड्स एंड सर्विसेज को इंक्लूड कर दिया गया और एक टैक्स स्ट्रक्चर बना बताया गया जो गुड्स और सर्विसेज दोनों के लिए था। और इसने पुराने इनडायरेक्ट टैक्सेस जो मेजर इनडायरेक्ट टैक्सेस थे उनको सम सबस्यूम्ड कर लिया, यानी कि अपने में मर्ज कर लिया। और अब मैन्युफैक्चरिंग हो चाहे सेल हो या सर्विसेज हो, तो वो जो टैक्सेस थे जैसे एक्साइज ड्यूटी थी या फिर अलग अलग जैसे सेंट्रल सेल्स टैक्स लगा लो या स्टेट वैट लगा लो, अब वो एप्लीकेबल नहीं होते। तो एक और पॉइंट बता रहा है end of tax pyramiding. Obviously ये भी वही चीज़ है जो मैं आपको एग्जांपल के थ्रू समझा चुकी हूँ, टैक्स ऑन टैक्स, ठीक है। तो आप देख सकते हैं एक छोटा सा एग्जांपल इसने भी दे रखा है, जैसे आउटपुट जीएसटी। एक मिनट, ये थोड़ा सा नज़र नहीं आ रहा है, मैं थोड़ा सा आपको बता देती हूँ कि एक सेल हुई है सितंबर 18 में गुड्स की, जो 10 लाख की सेल हुई है, which was purchased for 9.50 lakh, यानी कि साढ़े नौ लाख रुपए में जो चीज़ खरीदी गई थी वो 10 लाख में बेची थी। साढ़े नौ लाख के ऊपर छः परसेंट आपने टैक्स भी दिया है, सी जी एस टी और एस जी एस टी, छः छः परसेंट, मतलब दोनों दोनों हो गए ना, सी जी एस टी भी और एस जी एस टी, दोनों पर छः छः परसेंट दोनों का टैक्स दिया है आपने। नाइन पॉइंट फिफ्टी पे अगर कैलकुलेट करोगे आप तो छः परसेंट बनेगा फिफ्टी सेवन के आसपास, फिफ्टी सेवन लाख, ठीक है। सी जी एस टी यानी सेंट्रल जी एस टी और एस जी एस टी यानी स्टेट जी एस टी, तो सत्तावन सत्तावन हज़ार, फिफ्टी सेवन थाउजेंड ईच आपका टैक्स बनता है नाइन पॉइंट फिफ्टी पे। ये आप पे कर चुके हैं, इसे बोलेंगे input GST available, pay, sorry, आपने पे किया है इनपुट जी, इनपुट जीएसटी का मतलब होता है कि एक बायर, मतलब आप, आपने ख़रीदा ना, तो बायर जब देता है वो इनपुट जीएसटी होता है, और जब आप अपनी चीज़ को किसी को सेल करते हो और उससे जब टैक्स कलेक्ट करते हो वो होता है आउटपुट जीएसटी, जो सरकार को पे करना है। अब आप देखो दस साढ़े नौ लाख पे आपने इतना तो जीएसटी दिया और दस लाख में आपने उसको बेचा, तो आ, कहाँ गए हम, हाँ, output GST payable is rupees sixty thousand. ये कैसे निकाला, दस लाख में चीज़ बेची ना, अब दस लाख पर सी जीएसटी बनता है छः साठ हज़ार और एस जी एस टी भी बनता है साठ हज़ार, तो क्या साठ के साठ हज़ार सरकार को जाएंगे? बिल्कुल नहीं जाएंगे भाई, सत्तावन हज़ार वो ऑलरेडी ले चुकी है, साढ़े नौ लाख पर तो वो टैक्स ले चुकी है ना सत्तावन हज़ार, अब उसको खाली पचास हज़ार पे भी तो टैक्स लेना है, जो वैल्यू ऐड हुई है वो पचास हज़ार की तो हुई है ना, तभी तो दस लाख बने। तो आप उसके ऊपर सिर्फ पचास हज़ार के ऊपर टैक्स दोगे, पचास हज़ार के ऊपर छः परसेंट कितना बनता है, तीन हज़ार, तो तीन हज़ार ही सेंट्रल गवर्नमेंट को जाएगा, तीन हज़ार ही स्टेट गवर्नमेंट को जाएगा। किस रूप से, सी जी एस टी और एस जी एस टी। कैसे निकाला मैंने, मैंने निकाला आउटपुट जी एस टी कैसे, जिसने में मैंने चीज़ों को सेल किया टेन लैक्स पे, उसके ऊपर मैंने छः छः परसेंट दोनों निकाल लिए, राइट। और जितना मैं पहले पे कर चुकी थी, साढ़े नौ लाख रुपए पर मैं सत्तावन सत्तावन हज़ार रुपये पे कर चुकी थी, वो हो गया मेरा इनपुट जीएसटी, वो मैं यहाँ माइनस कर दूंगी। तो अब सरकार को कितना देना है मुझे, एस जी एस टी तीन हज़ार और आई जी एस टी भी, आई जी एस टी नहीं सॉरी सी जी एस टी, वो भी तीन हज़ार, राइट। समझ में आया? तो ये आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट के बारे में उसने बता दिया। अब बात कर रहा है जीएसटी इन अदर कंट्रीज, ये थोड़ा सा बताएगा कि जीएसटी कब कहाँ स्टार्ट हुआ। जैसे सबसे पहले फ्रांस में जो है जीएसटी को इम्प्लीमेंट किया गया था 1954 में, उसके बासठ साल के बाद, सिक्सटी टू ईयर्स के बाद अराउंड वन सिक्सटी कंट्रीज ऐसे हैं जहाँ जीएसटी इम्प्लीमेंट हुआ है। जीएसटी बहुत ही ट्रांसपेरेंट और न्यूट्रल सिस्टम है, इसीलिए तो इतने सारे देश उसको अपना रहे हैं। और इसके अलावा आप रैंडमली इसमें देख सकते हैं, जैसे यूरोप में इसका रेट 18 से 25 परसेंट है, सिंगापुर में जीएसटी अप्रैल 1994 में आया, शुरू में इसका रेट 3 परसेंट था, बाद में ये जो है 7 परसेंट हो गया। जापान में फाइव परसेंट है, न्यूजीलैंड में ये अक्टूबर 1986 में आया। इस तरीके से आप देख सकते हो कि डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ में डिफरेंट रेट्स हैं जीएसटी के, और अपने यहाँ पर जैसे zero percent, five percent, twelve percent, eighteen percent, twenty eight percent G S T, अलग अलग कैटेगरी बना रखी है गुड्स एंड सर्विसेज की, तो उसके हिसाब से डिफरेंट रेट्स ऑफ जीएसटी है। यूएसए एक ऐसा कंट्री है जिसने अभी तक जीएसटी को इंट्रोड्यूस नहीं किया है, ये ध्यान में रखना, ठीक है। अब चलते हैं हम आगे, I think हाँ। कॉन्सेप्ट ऑफ़ जीएसटी ये फिर वही बात कर रहा है, थोड़ा सा ये इलेबोरेट कर रहा है कि जीएसटी एक वैल्यू एडेड टैक्स है, जिसमें हर सेल के पॉइंट पर इनपुट टैक्स क्रेडिट अवेल कराया जाता है और टैक्स ऑन टैक्स का जो पिरामिड खड़ा हो रहा था वो ख़त्म हो गया है और इसने कॉस्ट्स को एलिमिनेट किया है, जो एक्स्ट्रा बर्डन ऑफ़ टैक्स था कंज्यूमर पे उसको एलिमिनेट किया है और फाइनल कंज्यूमर भी को ही टैक्स पे करना है। लिखा हुआ है ना, only the final consumer should be should bear the tax. तो GST means tax on supply of goods और सर्विसेज और बहुत एक्सेप्ट टैक्सेस ऑन सप्लाई। हाँ, लिकर मैंने आपको पहले भी बताया था, अल्कोहलिक लिकर जो ह्यूमन कंजम्पशन के लिए इस्तेमाल होता है उस पर उस पर वो जीएसटी के कैटेगरी से बाहर है। और इसके अलावा कुछ पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स भी रहेंगे जिसके ऊपर अभी जीएसटी का रेट्स फाइनल होना बाकी है। अदरवाइज़ बाकी सभी मैक्सिमम गुड्स पर जीएसटी जो है लगाया जाता है। और तो यही चीज़ें हैं जो मैं आपको बता चुकी हूँ और वही वो रिपीट कर रहा है। जीएसटी ने मल्टीपल इनडायरेक्ट टैक्सेस को मर्ज किया है, excise duty, service tax, CST, luxury tax वगैरह ये सब खत्म हो चुके हैं। GST is consumption based tax on VAT principle, तो वैट के ही प्रिंसिपल पर लागू हुआ है। वैट का प्रिंसिपल भी यही था कि फाइनली जो है मतलब एक तरीके से अपनाया जाए फाइनल कंजम्पशन पर, लेकिन वहाँ इनपुट टैक्स क्रेडिट हर बार सेल पर उपलब्ध नहीं होता था, जिसकी वजह से जो है टैक्स ऑन टैक्स का सिस्टम अडॉप्ट किया गया था, जो कि ख़राब था, यानी जो कि कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू से that was not okay. So that's all for this video. इस वीडियो में आपने जीएसटी के बारे में ही कुछ बेसिक चीज़ें देखी और इनपुट टैक्स क्रेडिट क्या होता है, टैक्स ऑन टैक्स कैसे कैलकुलेट किया जाता है और क्या होता है, और वैट के बारे में थोड़ा सा आपने जानकारी हासिल की। So that's all for this video. Thank you so much. Bye bye and take care.